बीते दिन चक्की पुल पर एक ट्रक की ब्रेक फिर हो जाने से दर्जनों लोग घायल हुए थे और आदे दर्जन से जादा वहनों को इस ट्रक ने अपनी चपेट में ले लिया था जिसमें एक कार तो पुरी तरह से पिचक ही गई थी उसी ट्रक को पुलिस की और से डिवीजर नमबर 2 के बाहर खड़ा कर दिया गया है ट्रक इतना बड़ा है कि ट्रक के खड़े होने से वहां से अन्य वहनों का आना जाना बहुत ही मुश्किल हो गया है इतना ही नहीं अगर कोई भी लापरवाई से आएगा तो इस ट्रक से उसे और भी नुकसान हो सकता है इस समद्ध में जब फास्ट्री की और से एसेचो दविंदर परकास से बात की गई तो उन्होंने कहा है कि जल्द ही इस ट्रक को यहां से कहीं और जगा पे खड़ा कर दिया जाएगा जिला पठानकोट का एक मात्र मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल वा कॉलेज 24 घंटे एम्बूलेंस सुविधा उपलब डेडिकेटेड करोनावार एक्सपिरियंस्ट स्टाफ वाइट मेडिकल कॉलेज भुंगल नियर डिल्म रिसॉर्ट पठानकोट फास्टवे पठानकोट की हर ख़बर को सोशल मेडिया पर देखने के लिए आप फास्टवे नियूस पठानकोट यूट्यूब चैनल फेस्बुक पेज को लाइक कीजिए ट्विटर और इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कीजिए और फास्टवे नियूस पठानकोट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूल